Hello everyone, this is Megha Sharma, welcome to Omega TechEd. आज के वीडियो में हम practical नंबर 7 डिस्कस करेंगे जो है JavaScript Events. First part है write a JavaScript program to design simple calculator and second practical है design a form and validate all controls placed on the form using JavaScript. First practical में हमें सिंपल calculator डिज़ाइन करना है। यहाँ पे हम यूज़र से वैल्यूज़ लेंगे, मतलब कि नंबर्स लेंगे, और जो भी ऑपरेटर उन्होंने सिलेक्ट किया है जैसे कि एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन, उसके अकॉर्डिंग उनको रिजल्ट डिस्प्ले होगा। तो सबसे पहले तो यूज़र से इनपुट लेने के लिए हमें फॉर्म बनाना पड़ेगा। फॉर्म किस तरीके से बनाते हैं ये हम ऑलरेडी फॉर्म वाले वीडियो में देख चुके हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि सबसे पहले सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप यही है कि हमको फॉर्म क्रिएट करना आना चाहिए। यहाँ पे हम स्क्रीन पे देख सकते हैं कि किस तरह से हमने यहाँ पे फॉर्म बनाया है। फॉर्म में हमें 3 सिलेक्ट बटन दिख रहे हैं और एक जो है वो सबमिट बटन है जो कि है कैलकुलेट। अब यहाँ पे हमने जो फॉर्म बनाया है उसका नेम हम F1 लेंगे, जिसमें हम टेबल बना रहे हैं और टेबल के अंदर हम 4 सेल्स ले रहे हैं। फर्स्ट सेल में नंबर 1 है जिसके लिए हमने सिलेक्ट लिया है। सिलेक्ट जो है वो ड्रॉप डाउन लिस्ट के लिए यूज़ होता है, जैसे कि अगर हमें मल्टीपल वैल्यूज़ में से कोई एक वैल्यू सिलेक्ट करनी है तब हम सिलेक्ट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हमने सिलेक्ट लिया है और इसके बाद अलग-अलग ऑप्शंस वैल्यू हम इसमें दे देंगे 0 से लेके 9 तक। तो यूज़र कोई भी नंबर 0 से लेके 9 तक यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। सेकेंड में हमने फिर से सिलेक्ट ही लिया है क्योंकि यहाँ पे हमें एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीज़न इनमें से कोई एक ऑपरेटर सिलेक्ट करना है। और थर्ड जो सेल है हमारा वो नंबर 2 के लिए है, जिसमें हम सेकेंड नंबर सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे भी हम 0 से लेके 9 तक के वैल्यूज़ देंगे। तो सिलेक्ट जो होता है उसकी हेल्प से हम ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाते हैं और ऑप्शन वैल्यू से हम मल्टीपल ऑप्शंस दे सकते हैं। उसके बाद जब हम कैलकुलेट बटन पे क्लिक करेंगे तो ऑपरेशंस परफॉर्म होगा, मतलब कि अगर एडिशन सिलेक्ट होगा तो 2 नंबर का सम हो जाएगा, मल्टीप्लिकेशन सिलेक्ट किया होगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब यहाँ पे जो वैल्यूज़ हम देते हैं वो इम्पॉर्टेंट है, जैसे कि फॉर्म जो है, फॉर्म का नेम हमने F1 लिया हुआ है। उसके बाद ये जो तीनों बटन हमको दिख रहे हैं, सिलेक्ट बटन जो है उसमें फर्स्ट नंबर जो है वो S1 है, सेकेंड जो ऑपरेटर है वो S2 है और जो सेकेंड नंबर हम ले रहे हैं वो S3 है। मीन्स जब हम सिलेक्ट बनाएंगे, सिलेक्ट का टैग यूज़ करेंगे तो वहाँ पे फर्स्ट नंबर के लिए हम name equals to S one लेंगे, ऑपरेटर के लिए हम name equals to S two लेंगे और सेकेंड नंबर के लिए हम name equals to S three लेंगे। तो हर एक सिलेक्ट बटन को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए हमें उसका नेम स्पेसिफाई करना होता है, क्योंकि एक फॉर्म में हम multiple text box, multiple select button ले सकते हैं, लेकिन कौन से सिलेक्ट बॉक्स की वैल्यू हमें चाहिए है इसके लिए हमें सिलेक्ट बॉक्स जो हमने बनाया है उसका एक यूनिक नेम देना होगा। तो इस Practical में हमने नंबर वन के लिए इसकी वैल्यू S1 दी है, ऑपरेटर के लिए S2 दी है और नंबर टू की वैल्यू S3 दी है। अब ये जो वैल्यू यूज़र यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे उनको हमें किसी वेरिएबल में स्टोर करना होगा। तो S1 जो है उसके लिए हम, मतलब उसमें जो वैल्यू सिलेक्ट की है यूज़र ने उसके लिए हम वेरिएबल लेते हैं N1। S2 के लिए हमने एक वेरिएबल लेते हैं OPR क्योंकि ये ऑपरेटर है, और S3 के लिए हम वेरिएबल लेते हैं N2। इसके बाद ये तीनों ऑप्शन सिलेक्ट करने के बाद यूज़र कैलकुलेट बटन पे क्लिक करेंगे और जब यूज़र कैलकुलेट बटन पे क्लिक करते हैं तो फंक्शन कॉल्ड होता है कैलकुलेट। तो यहाँ पे हम फंक्शन बना लेते हैं, फंक्शन का नेम हम देते हैं कैल्सी और फंक्शन डिफाइन करेंगे। तो सबसे पहले तो हमने फोर वेरिएबल्स लिए हैं N1, N2, OPR और x। N1, N2 हमको मालूम है कि टू नंबर्स हैं, OPR ऑपरेटर है और x जो है वो हमारा फाइनल आंसर है जो हमें डिस्प्ले कराना है। तो ड्रॉप डाउन लिस्ट से यूज़र नंबर सिलेक्ट करेंगे, ऑपरेटर सिलेक्ट करेंगे और कैलकुलेट बटन पे क्लिक करने के बाद ये फंक्शन कॉल होगा। तो यहाँ पे हम ऑन क्लिक इवेंट का यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले तो हम S1 की वैल्यू N1 में स्टोर कर रहे हैं, तो उसके लिए हम लिखेंगे N1 equals to parse int F1 dot S one dot value. अब इसमें S1 की जो भी वैल्यू है वो हम N1 में स्टोर कर रहे हैं। पार्स इंट हम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि नंबर है और नंबर को हमें इंटीजर फॉर्मेट में लेना है, अदरवाइज उसमें कैलकुलेशन परफॉर्म नहीं होगा। उसके बाद जो सेकेंड नंबर है उसकी वैल्यू हमें S3 से मिल रही है, तो हमें लिखना होगा F1 dot S three dot value और ये भी नंबर है जिसमें हमें ऑपरेशन परफॉर्म करना है, तो इसके लिए भी हम पार्स इंट लिखेंगे। OPR जो हमारा थर्ड वेरिएबल है उसमें F1 dot S two dot value आएगा। यहाँ पे पार्स इंट लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ऑपरेटर है। तो इस तरीके से हमने क्या किया है कि तीनों वैल्यूज़ जो यूज़र ने ड्रॉप डाउन लिस्ट से सिलेक्ट की होगी S1, S2, S3 उनकी वैल्यूज़ को हम N1, OPR और N2 में स्टोर कर लेते हैं। उसके बाद हम इफ़ एल्स का यूज़ करेंगे, जैसे कि अगर OPR is equal to equal to add है, मीन्स अगर इसकी वैल्यू ऐड है तो हमें x is equal to N one plus N two करना होगा। अगर इसकी value S U B means subtract है तो हमें N one minus N two करना होगा। सिमिलरली मल्टीप्लिकेशन के लिए हम N one into N two करेंगे और डिवीज़न के लिए हम N one divide by N two करेंगे। अगर इनमें से कोई भी कंडीशन मैच नहीं होती है, मीन्स अगर यूज़र ने कोई भी ऑपरेटर सिलेक्ट नहीं किया है, तो उसके लिए हम एरर हैंडलिंग करते हैं। हम एक अलर्ट बॉक्स का यूज़ करेंगे, प्लीज़ सिलेक्ट ऑपरेटर। लास्ट में हमें रिजल्ट को डिस्प्ले कराना है, तो हम यहाँ पे रिजल्ट को पैराग्राफ में डिस्प्ले करा रहे हैं। मीन्स हम पी टैग का यूज़ करेंगे जिसमें हमने आईडी लिया हुआ है ए एन एस, तो document dot get element by I D और A N S I D हमने लिया हुआ है, उससे हम आंसर को प्रिंट करा देंगे। सेम कोड को हम नोटपैड में कॉपी कर लेते हैं। सबसे पहले हम फंक्शन बना रहे हैं कैल्सी नेम से, क्योंकि जब यूज़र कैलकुलेट बटन पे क्लिक करता है तो ये फंक्शन कॉल होता है। तो सेम कोड हम यहाँ पे लिख लेते हैं। उसके बाद बॉडी में हम एक फॉर्म डिज़ाइन कर रहे हैं, क्योंकि यूज़र से इनपुट लेने के लिए हमें फॉर्म बनाना पड़ता है। फॉर्म का नेम हमने यहाँ पे F1 लिया है। एक टेबल क्रिएट करते हैं जिससे कि फॉर्म के जो एलिमेंट हैं, जो सेल हैं, उसका अलाइनमेंट प्रॉपर रहेगा। तो फर्स्ट रो है टी आर और उसमें हम टेबल डेटा लेते हैं। सबसे पहले तो नंबर वन लेंगे, उसके बाद बीच में हमें ऑपरेटर चाहिए और लास्ट में हम नंबर टू लेते हैं और उसके बाद बटन लेते हैं। तो नंबर वन जो है उसके लिए हमने select name equals to S one लिया है, मतलब उसका जो नेम है वो एस वन है। तो अगर हमें नंबर वन की वैल्यू एक्सेस करनी हो तो हम लिखते हैं F one dot S one dot value. तो ये हम यूज़ कर रहे हैं F one dot S one dot value और इसको हम वेरिएबल एन वन में स्टोर कर रहे हैं। सिमिलरली अगर हमें सेकेंड नंबर की वैल्यू चाहिए तो सेकेंड नंबर की वैल्यू जो है वो हमारे थर्ड सिलेक्ट बॉक्स में है, तो उसके लिए हम लिखते हैं F one dot S three dot value. Similarly अगर हमें ऑपरेटर की वैल्यू चाहिए तो उसके लिए हम लिख देंगे F one dot S two dot value. तो आगे बहुत सिंपल है, जैसे हम नॉर्मल फॉर्म डिज़ाइन करते हैं उसी तरह का कोड हम यहाँ पे लिखेंगे। फर्स्ट और थर्ड के लिए सेम ऑप्शन वैल्यू है, ज़ीरो से लेके नाइन तक के नंबर्स हमको लेना है। बीच में जो ऑपरेटर है उसके लिए हमने वैल्यू ली है add, sub, multi and D I V. तो कोड एक बार देख लेंगे, फाइल को सेव करेंगे।
एक्सटेंशन डॉट HTML रहेगा। रन करते हैं तो इस तरह का आउटपुट आएगा। फर्स्ट नंबर सिलेक्ट करते हैं, ऑपरेटर सिलेक्ट करेंगे, नंबर टू सिलेक्ट करेंगे, कैलकुलेट पे क्लिक करेंगे तो आंसर आएगा, आंसर इज़ एट। अगर हम कोई और ऑपरेटर लेते हैं जैसे कि मल्टीप्लिकेशन, तो आंसर आया है फिफ्टीन। अलग अलग नंबर्स के लिए हम इसको कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे एक सिंपल calculator डिज़ाइन किया है। सेकेंड Practical में हमें फॉर्म डिज़ाइन करना है और फॉर्म को वैलिडेट करना है। फॉर्म किस तरीके से क्रिएट होता है ये हम ऑलरेडी HTML में देख चुके हैं। यहाँ पे हमें फॉर्म क्रिएट करने के साथ साथ उस फॉर्म को वैलिडेट भी करना है। तो ये जो स्क्रीन पे हम फॉर्म देख रहे हैं इसको हम इजीली HTML से डिज़ाइन कर सकते हैं। फॉर्म का नेम हमने लिया है माय फॉर्म और हर एक वैल्यू को एक्सेस करने के लिए उसका नेम इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि एक फॉर्म में मल्टीपल टेक्स्ट बॉक्स हो सकते हैं। जैसे कि यहीं पे हम देख रहे हैं कि थ्री टेक्स्ट बॉक्स हैं, नेम, ईमेल, मोबाइल नंबर। तो कौन से टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू हम रेफ़र करने वाले हैं वो हमको नेम से पता चलता है। तो यहाँ पे तीनों टेक्स्ट बॉक्स के नेम हम अलग-अलग लेने वाले हैं। तो तीनों में यूज़र इंफॉर्मेशन एंटर करेंगे, उसके बाद कंट्री सिलेक्ट करेंगे जिसके लिए हमने ड्रॉप डाउन बॉक्स लिया है। सिलेक्ट और ऑप्शन वैल्यू से हम ये ड्रॉप डाउन बॉक्स बनाएंगे। लास्ट में हमने सबमिट बटन लिया है। तो जब यूज़र सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो उनका फॉर्म वैलिडेट होगा। अगर Validation सक्सेसफुल होता है, मीन्स अगर सभी इंफॉर्मेशन सही है, तब वो फॉर्म सबमिट होगा, अदरवाइज़ वो फॉर्म सबमिट नहीं होगा। तो हम यहाँ पे फंक्शन देख लेते हैं कि किस तरीके से हमें फंक्शन बनाना है, क्योंकि बाकी का जो फॉर्म डिज़ाइनिंग है वो हम ऑलरेडी HTML में देख चुके हैं। तो name, email, mobile number, country, ये सभी वैल्यू फिल करने के बाद जब यूज़र सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो फंक्शन कॉल होगा जो कि ऑन क्लिक इवेंट पे कॉल होगा। फंक्शन का नेम हमने लिया है वैलिडेट। अब सबसे पहले हम नेम Validation देखते हैं। जो फर्स्ट फील्ड है नेम, टेक्स्ट बॉक्स हमने वहाँ पे लिया हुआ है। ये टेक्स्ट बॉक्स का नेम हम नेम ही देने वाले हैं। तो इसकी वैल्यू को एक्सेस करने के लिए हम लिखेंगे document dot my form dot name dot value is equal to equal to null. Means अगर यूज़र ने नेम नहीं दिया है, इसकी वैल्यू नल है, कुछ भी एंटर नहीं किया है, तो हम एक अलर्ट मैसेज डिस्प्ले करते हैं, प्लीज़ प्रोवाइड योर नेम, और जो कर्सर है, जो फोकस है, वो इस टेक्स्ट बॉक्स में आ जाता है।
रिटर्न करते हैं फॉल्स, क्योंकि जो भी हमारा फॉर्म है वो सबमिट नहीं होगा, फंक्शन जो है वो फॉल्स रिटर्न करेगा। तो ये जो Validation हमने नेम के लिए यूज़ किया है, सेम Validation हम ईमेल के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अगर ईमेल में भी नल है, मीन्स अगर ईमेल में भी यूज़र ने कुछ एंटर नहीं किया है, तो हमें वहाँ पे अलर्ट मैसेज देना है, please provide your email. Means if document dot my form dot email dot value is double equals to null, means alert box आ जाएगा, प्लीज़ प्रोवाइड योर ईमेल। अब ये जो सेकेंड टेक्स्ट बॉक्स हमने लिया है उसमें इसकी जो नेम है उसका नेम हमने ईमेल दिया है, मतलब सेम नेम ही दिया है, इसीलिए हम ईमेल डॉट वैल्यू लिख रहे हैं। थर्ड है मोबाइल नंबर। तो यहाँ पे हमें मोबाइल नंबर चेक करना है। मोबाइल नंबर एम्प्टी नहीं होना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि यहाँ पे यूज़र ने कोई भी नंबर फिल नहीं किया है। उसके अलावा जो मोबाइल नंबर होता है वो नंबर होता है, उसमें कैरेक्टर्स नहीं होते हैं, तो हमें ये भी चेक करना है कि उसमें सिर्फ नंबर होना चाहिए। और मोबाइल नंबर जो है वो टेन डिजिट होता है, तो थर्ड कंडीशन हम ये चेक करेंगे कि जो भी नंबर यूज़र ने एंटर किया है वो टेन डिजिट है या नहीं। तो इसके लिए हम लिखेंगे if document dot my form dot phone dot value. अब ये जो थर्ड टेक्स्ट बॉक्स हमने बनाया है इसका नेम हमने फ़ोन लिया है, इसीलिए इसको एक्सेस करने के लिए हम लिख रहे हैं माई फॉर्म। माई फॉर्म हमारे फॉर्म का नाम है। My form dot phone dot value is double equals to null, means अगर इसकी वैल्यू नल है या फिर क्योंकि हमने और ऑपरेटर यूज़ किया है इज़ नॉट अ नंबर, मतलब कि अगर ये नंबर नहीं है या फिर इसकी जो लेंथ है वो नॉट इक्वल्स टू टेन है। इन तीनों में से अगर कोई एक कंडीशन भी ट्रू होती है तो अलर्ट बॉक्स आएगा, मींस फॉर्म सबमिट नहीं होगा। मतलब कि मोबाइल नंबर वाली जो फील्ड है वो नल अगर है या फिर अगर उसमें नंबर नहीं है या फिर वो टेन डिजिट लेंथ का नहीं है, इन तीनों में से अगर कोई भी एक कंडीशन ट्रू होती है तो हमारा फॉर्म सबमिट नहीं होगा, क्योंकि जो फंक्शन है वो फॉल्स रिटर्न करेगा। एक अलर्ट मैसेज शो होगा, please provide a ten digit phone number, और जो कर्सर है, जो फोकस है वो हमारा इस टेक्स्ट बॉक्स में आ जाएगा। मतलब जो ये फील्ड हमने दी है मोबाइल नंबर की, इसमें जो फोकस है वो सेट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम और ऑपरेटर का यूज़ कर रहे हैं। तो और ऑपरेटर का मतलब ये होता है कि अगर इन तीनों में से कोई एक कंडीशन भी ट्रू होती है तो इसका मतलब ये है कि हमारा फॉर्म सबमिट नहीं होगा।
उसके बाद जो लास्ट है वो है कंट्री, और कंट्री के लिए हमने बाय डिफ़ॉल्ट जो वैल्यू सेट की है वो माइनस वन है। तो यहाँ पे जो हमारा फंक्शन है वो ये चेक करेगा, ये ब्लॉक ये चेक करेगा कि जो सिलेक्टेड वैल्यू है वो ड्रॉप डाउन लिस्ट की माइनस वन तो नहीं है, क्योंकि माइनस वन यहाँ पे हमारी डिफ़ॉल्ट ऑप्शन है, डिफ़ॉल्ट वैल्यू है। तो अगर माइनस वन मिलता है document dot my form dot country dot value is equal to equal to minus one, इसका मतलब ये है कि यूज़र ने कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट नहीं किया है। और अगर ऐसा है तो हमें अलर्ट बॉक्स डिस्प्ले कराना है, प्लीज़ प्रोवाइड योर कंट्री, और रिटर्न फॉल्स लिखा हुआ है क्योंकि अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो फंक्शन फॉल्स रिटर्न करेगा, मींस फॉर्म सबमिट नहीं होगा। अगर इनमें से कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं है तो इसका मतलब है कि हमारा जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली फिल हुआ है, नेम भी हमने प्रॉपर लिखा है, ईमेल भी प्रॉपर है, मोबाइल नंबर भी टेन डिजिट है, कंट्री भी अगर हमने सिलेक्ट की है, अगर ये सारे ट्रू होते हैं तो फॉर्म ट्रू को रिटर्न करेगा। मतलब कि अगर जितने भी प्रीवियस कंडीशंस हैं वो अगर पास होते हैं तो फंक्शन ट्रू रिटर्न करेगा, जो कि ये इंडिकेट करता है कि जो फॉर्म है वो वैलिड है और अब ये फॉर्म सबमिट हो सकता है। सेम कोड को अब हम नोटपैड में कॉपी कर लेते हैं। दोनों प्रैक्टिकल्स के जो कोड हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी हुई है, उस लिंक पे क्लिक करके आप दोनों प्रैक्टिकल्स के जो फाइल हैं उनको डाउनलोड कर सकते हैं। मेन यहाँ पे है कि हम फंक्शन बनाना सीख रहे हैं और इवेंट का यूज़ देख रहे हैं, क्योंकि फॉर्म डिज़ाइनिंग हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो एक फंक्शन हम बनाते हैं, जैसे कि इस प्रैक्टिकल में हमने वैलिडेट नेम से एक फंक्शन बनाया है जो कि ऑन सबमिट इवेंट पे कॉल हो रहा है। तो इस तरीके से ये पूरा प्रैक्टिकल है। फाइल को सेव कर लेते हैं, नेम एंटर करेंगे, ईमेल एंटर करेंगे, मोबाइल नंबर देना है और कंट्री देना है। अब यहाँ पे हमने वन टू थ्री फोर सिर्फ फोर डिजिट का नंबर दिया है, इसलिए हमको अलर्ट आएगा कि टेन डिजिट नंबर्स डालना कंपलसरी है। तो इस तरीके से टेन डिजिट नंबर्स हैं। इसी तरीके से अगर हम नेम की फील्ड को एम्प्टी रखते हैं तो भी हमको मैसेज आएगा प्लीज़ प्रोवाइड योर नेम, और फोकस जो है वो नेम पे सेट हो जाएगा।
Thank you so much for watching till here. अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी है, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आप चैनल पे न्यू हैं, आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करें।